अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक गाइस। उम्मीद है आप सब खैर से होंगे। गाइस, हम अपने चैनल पे एक न्यू प्लेलिस्ट स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम python की कुछ डिबगिंग्स हम सीखेंगे। मैं इसमें अपना आपसे एक, एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि जहां पे हमारे पास एरर आती है तो वो रिजॉल्व क्यों नहीं होती, उसका मसला क्या होता है। बेसिकली आपको ये बात पता होनी चाहिए कि python डेली बेसिस पे अपडेट हो रही है, उसके लेटेस्ट वर्जन चल रहे हैं और उनकी मल्टीपल लाइब्रेरीज आ रही हैं डेली बिहाफ पर। और python क्या है, एक वास्ट फील्ड जा रही है, हर जगह पे हम python को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, either machine learning, machine translation, deep learning, neural network, everywhere we are going to use the Python. But the main thing is that YouTube पे मैंने बहुत सारे ट्यूटोरियल्स देखे थे जिसमें मेन पर्पज़ नहीं बताते कि भाई कि जहाँ पे हमारी एरर हम कहाँ कर रहे हैं, किस बिहाफ पे कर रहे हैं। हम कुछ ट्यूटोरियल फॉलो भी करते हैं, मैंने भी कुछ ट्यूटोरियल फॉलो किए थे जब मैं अपना अपने प्रोजेक्ट्स बना रहा था python के ऊपर। तो क्या हुआ था, मैंने ट्यूटोरियल को फॉलो कर रहा था लेकिन उनके पास वो लाइब्रेरी इंस्टॉल हो रही थी, मेरे पास नहीं हो रही थी। तो मेन थिंग ये था कि मैं आपको, ये मेरा एक मोटिव रहा कि मैं आपको एक यहाँ पर समझाऊँ, एक मेन कॉन्सेप्ट दूँ, मेन थीम दूँ बेसिकली कि एरर आ, आ कहीं कहाँ रही है, किस जगह पे आ रही है। तो गाइज आज हम सीखेंगे कि हम एक dlib library को कैसे इंस्टॉल करते हैं विद इन अ सेकेंड, और इसके मेन पर्पज़ क्या है और जो हम इंस्टॉल क्यों नहीं होती उसका मेन थीम क्या है। गाइज उसको आज स्टार्ट करते हैं, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है मैं आपको बताते चलूँ, जो dlib library है वो सिर्फ सपोर्ट करती है अभी थ्री पॉइंट python की जो वर्जन है 3.6.3, आप याद रख, रख लीजिएगा। आपको क्या करना है, आपको वेबसाइट मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट लिए हुए हैं। आपको मूव होना है python dot O R G dot download release Python three sixty slash, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने यहाँ पर python 3.6.0। अब आप ये याद रखिए रख, रख, रखिएगा कि जो dlib library है python में जो हम अपनी face recognition module के लिए यूज़ करते हैं, वो आपका उस, वो लाइब्रेरी सपोर्ट करती है python के वर्जन को 3.6.0। अगर आप इसको 3.7 या 3.8 में इसको आप इंपोर्ट करवाएंगे तो ये इंपोर्ट नहीं होगी, वहाँ पे देगा कि वर्जन नॉट सेटिस्फाइड। ये एरर आपके पास हमेशा आती है लेकिन हमें पता नहीं होता कि भाई एरर आ क्यों रही है, किस बिहाफ पे आ रही है। तो इसी तरह से आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे अपनी फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, 3.6.0 आपको डाउनलोड करनी है। मैंने आपको इसकी जो डाउनलोड लिंक है वो मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया, आप वहाँ से इसको ले सकते हैं। देन उसके बाद आपको यहाँ पे आना है, नीचे आके नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो फाइल्स पे आ जाएंगे। अब फाइल्स के अंदर मल्टीपल्स आप ऑपरेटिंग सिस्टम दे सकते हैं, मैक है ऑपरेटिंग सिस्टम है और विंडोज़ है, लेकिन हमें काम किस पे करना है। अगर आप विंडोज़ पे काम करें तो आप विंडोज़ फाइल डाउनलोड करें, अगर आप मैक और ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम कर रहे हैं तो आप यहाँ पे मैक ऑपरेटिंग सिस्टम 64 बिट इंस्टॉलर आप यहाँ पे यूज़ करेंगे। लेकिन हम विंडो पे काम कर रहे हैं, मैंने विंडो पे काम किया था तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे विंडोज़ 86 बाई 64।
web based installer. अब यहाँ पे क्या हुआ, मैंने इंस्टॉलर डाउनलोड करनी है। अगर आप जिप में करेंगे तो आपको कोई कोई मसला नहीं है, आप जिप में भी डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन आपको क्या करना होगा, वहाँ पे आपको जिप को अनजिप करना होगा और उस फाइल को एक्सट्रैक्ट करना होगा, देन वो क्या होगा, इंस्टॉलर में ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगी। जैसे ही आप यहाँ पे क्या करेंगे, अपनी python लाइब्रेरी python को डाउनलोड कर लेंगे तो आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको 3.6.0 को अपना सिस्टम में इंस्टॉल करनी है python python. जैसे ही आप अपनी python को इंस्टॉल कर लेते हैं अपने सिस्टम के अंदर, उसके बाद आपको मूव होना है P Y P I dot O R G simple dlib. आप मैं यहाँ पे इसको हाईलाइट कर देता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने यू आर एल दिया हुआ है, इसकी भी आपको डिस्क्रिप्शन, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, P Y P dot O R G और सिंपल dlib. अब यहाँ पे भी हम बहुत अनसेटिस्फाइड होते हैं कि हमें व्हील फाइल कौन सी डाउनलोड करनी है dlib को इंस्टॉल करने के लिए, क्योंकि जो व्हील फाइल है वो भी हमारे वर्जन्स को देखती है कि भाई वर्जन कहाँ पर है और कौन सा आ रहा है। तो आपको यहाँ पे nine point five point one slash C P three six आपको यहाँ पे ये जो मैंने हाईलाइट की हुई है 9.5.1 आपको व्हील फाइल डाउनलोड करनी है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास डाउनलोड हो जाएगी वो फाइल। उसके बाद आपको क्या करना है, सी एम डी ओपन करना है। जैसे ही आप सी एम डी ओपन करेंगे तो आपको क्या करना है, जैसे लेट सपोज मैं क्या, हमारी जो फाइल है वो डाउनलोड सेक्शन में पड़ी है, तो मैं क्या करता हूँ, पहले मैं अपने सिस्टम के अंदर आ गया और डाउनलोड सेक्शन में गया। जैसे आप डाउनलोड सेक्शन में आएंगे तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जस्ट लिखना है सी एम डी। आप सी एम डी जैसे ही लिखेंगे तो आपके पास यहाँ पे आप डाउनलोड सेक्शन में आ गए। आपको यहाँ पे क्या करना है, पिप install D L I आप लिखेंगे तो उसके बाद आप टैब प्रेस करेंगे तो आपके पास dlib की जो लाइब्रेरी है वो आ जाएगी। लेकिन मैं यहाँ पर आपको इंस्टॉल इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि मेरे पास जो python का वर्जन है अभी फ़िलहाल आप देख सकते हैं 3.7 मैंने अपने वर्क को इम्प्रूव करने के लिए मैंने इसको इंस्टॉल किया दोबारा, क्योंकि मुझे अपने और भी काम करने थे। तो मैंने क्या किया, 3.6 को अनइंस्टॉल करके 3.7.9 अपना वर्जन इंस्टॉल किया। अगर आपको अपना वर्जन चेक करना है तो आप जस्ट python python लिख के उसको एंटर करेंगे तो आपके पास यहाँ पे क्या होगा, वर्जन शो हो जाएगा। और ये जो dlib library जो मैं आपको तरीका बताया है वो सिर्फ सपोर्ट करता है 3.6.0 वर्जन को। तो गाइज आपको ऐसे ही करना है। अदरवाइज अगर आपको यहाँ भी समझ में नहीं आया तो आप क्या करना है, आपने डेस्कटॉप पे चले जाना है, जैसे मैंने किया था। मैंने यहाँ पे एक न्यू फोल्डर फाइल फोल्डर क्रिएट किया था, उसके अंदर मैं मूव हुआ। अब देखें यहाँ पे मैंने 9.5 यहाँ पे मैंने यहाँ पे रखी हुई है क्या फाइल व्हील फाइल। अब आपको यहाँ पे जैसे हमारे पास पाथ आ गया, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सी एम पुट करना है और pip install dlib, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसको एंटर करता हूँ तो आप देखना यहाँ पे क्या होगी, एरर आ जाएगी, क्योंकि क्या हमारे पास यहाँ पे सेटिस-, वर्जन सेटिस्फाई नहीं है हमारे व्हील फाइल का। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या एरर आ रही है, dlib not supported wheel on this platform. It means ये जो वर्जन हम यूज़ कर रहे हैं वो इसको सपोर्ट नहीं करता। इसी तरह से मैं आपको बता रहा हूँ, प्लीज़ प्लीज़ 3.6.0 को पहले इंस्टॉल कीजिएगा, उसके बाद व्हील फाइल, व्हील फाइल जो हमारे पास है, उसके बाद व्हील फाइल 9.5, 19.5 होगा आई थिंक, ऐसे कट हो चुका है थोड़ा यहाँ से एग्जांपल में स्क्रीनशॉट लेते हुए। तो गाइज इसी तरह से हम जो dlib library है वो सक्सेसफुल इंस्टॉल कर लेंगे। और guys thank you so much for watching. अगर आपको कोई क्वेश्चन या क्यूरी हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अदरवाइज आप मेरा blog technical hub dot ten blogspot पर विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे मल्टीपल ब्लॉग्स और, अ, डिबगिंग से रिलेटेड बहुत सारे ट्यूटोरियल्स पड़े हैं। आप वहाँ पे से वहाँ जाकर भी मेरे अगर आपको कोई क्वेश्चन की हो तो आप वहाँ से जाकर भी इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। गाइज एक चीज़ और, अगर आप मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।